जय हिंद दोस्तों, badle gye naam current affairs का काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक होता है। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, इस टॉपिक से एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। तो पिछले एक से दो सालों में केंद्र और राज्य सरकारों के द्वारा जितने भी नाम बदले गए हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे। टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें। तो आइए दोस्तों, बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने अपने राज्य के अंदर की जेलों का नाम बदल दिया है और जेलों का नाम सुधार गृह कर दिया है? किसने बदला है? फोटो देखकर भी आप लोग अपना आंसर लगा सकते हैं। उत्तर प्रदेश की सरकार ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नंबर सेकंड क्वेश्चन की बात करें, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर ने अपने नीली चिड़िया वाले लोगों को किसके साथ रिप्लेस कर दिया है? तो ट्विटर का लोगो आप लोगों को पता होगा, ये नीली चिड़िया था और ट्विटर ने इसको एक्स के साथ में रिप्लेस कर दिया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हम ट्विटर की बात करें, स्थापना 2006 में करी गई थी, हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है। और ट्विटर की स्थापना हमेशा पूछा जाता है कि इसके संस्थापक कौन है, तो ट्विटर की स्थापना चार लोगों ने करी थी। चारों का नाम याद रखना है, Jack Dorsey, Noah Glass, Evan Williams और बिज स्टोन। और वर्तमान में ट्विटर के सीईओ कौन है? Linda Yaccarino. Number third question, homosexuality शब्द के इस्तेमाल पर किस देश की सरकार ने प्रतिबंध लगा दिया है? तो किसने लगाया है? इराक की सरकार ने लगाया है। हम डिटेल की बात करें तो इराक की सरकार ने होमोसेक्सुअलिटी शब्द के इस्तेमाल पर प्रतिबंध लगा दिया है और होमोसेक्सुअलिटी यानी कि समलैंगिकता की जगह पर अब कौन सा शब्द इस्तेमाल किया जाएगा? सेक्सुअल डेवियंस शब्द इस्तेमाल किया जाएगा। हिंदी में इसको यौन विचलन शब्द कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट वन की बात करें, केरला विधानसभा ने राज्य का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव पारित किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी केरला। तो यदि अब केरल राज्य का ये प्रस्ताव पास हो जाता है तो केरल राज्य का नया नाम क्या हो जाएगा? केरलम हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं के लिए रूढ़िवादी शब्द पर रोक लगा दी है और एक नई हैंडबुक जारी करी है। इस हैंडबुक के अनुसार अफेयर शब्द की जगह पर क्या इस्तेमाल किया जाएगा? तो अफेयर शब्द की जगह पर शादी से इतर रिश्ता इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, और यदि हम डिटेल की बात करें तो दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने महिलाओं के लिए इस्तेमाल होने वाले 43 आपत्तिजनक शब्दों पर रोक लगाने के लिए जेंडर स्टीरियोटाइप यानी कि रूढ़िवादी कॉम्बैट हैंडबुक लॉन्च करी है। और इस हैंडबुक में आपत्तिजनक शब्द और इन शब्दों की जगह पर कौन से शब्द इस्तेमाल किए जाएंगे ये पूरी लिस्ट दी गई है इस हैंडबुक में। ठीक है, कुछ शब्द मैं आपको बता देता हूं कि कौन-कौन से शब्द बदले गए हैं जो कि महत्वपूर्ण हैं। तो देखिए, एक शब्द है एडल्ट्रीज। इस शब्द को क्या कहा जाएगा आप? तो वह स्त्री जो विवाहेतर सेक्सुअल रिलेशन में हो। और अफेयर शब्द की जगह कौन सा शब्द इस्तेमाल किया जाएगा? शादी के इतर रिश्ता। और बास्टर्ड शब्द को क्या कहा जाएगा? ऐसा बच्चा जिसके माता-पिता ने शादी ना की हो। ओके, और कुछ शब्द हैं जैसे बायोलॉजिकल सेक्स, चाहे पुरुषों का हो चाहे महिलाओं को, उनको कहा जाएगा जन्म के समय निर्दिष्ट लिंग। और प्रोस्टिट्यूट यानी कि होकर या फिर इसको पतुरिया कहा जाता है, इसको सेक्स वर्कर कहा जाएगा। अनवेद मदर या फिर बिन ब्याही माँ, इसको माँ ही कहा जाएगा, ठीक है। और चाइल्ड प्रोस्टिट्यूट इसको कहा जाएगा तस्करी करके लाया बच्चा। ईब टीजिंग इसको क्या कहा जाएगा? स्ट्रीट सेक्सुअल हैरेसमेंट। और प्रोवोकेटिव क्लोथिंग या फिर इसको ड्रेस कहा जाता है या फिर भड़काऊ कपड़े कहा जा कहे जाते हैं। अब इसको कहा जाएगा क्लोथिंग या फिर इसको ड्रेस कहा जाएगा, ठीक है। एफिमिनेट या फिर जनाना जिसको कहा जाता है, इसको कहा जाएगा जेंडर न्यूट्रल शब्दों का प्रयोग किया जाएगा, ठीक है। और गुड वाइफ के लिए अब वाइफ यानी कि पत्नी शब्द का प्रयोग किया जाएगा। और कुछ शब्द हैं जैसे कॉन्व्यूवाइन या फिर कीप या फिर रखेल इसको कहा जाता है, तो इसको क्या कहा जाएगा? ऐसी महिला जिसका शादी के इतर किसी पुरुष से शारीरिक संबंध हो, ठीक है। और इंडियन वुमेन के लिए या फिर वेस्टर्न वुमेन के लिए अब वुमेन शब्द ही इस्तेमाल किया जाएगा। हाउस वाइफ के लिए कौन सा शब्द इस्तेमाल किया जाएगा? वुमन मेकर शब्द इस्तेमाल किया जाएगा। ओके, तो ये कुछ शब्द हैं। और जितने भी शब्द बदले गए हैं, टोटल 43 आपत्तिजनक शब्द बदले गए हैं। सभी की लिस्ट मैं Telegram Channel पर आ, आ, डाल दूंगा, तो आप हमारा Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लीजिए। कई सारे बेनिफिशियल इम्पोर्टेंट जो फैक्ट हैं वो आपको Telegram Channel पर मिलते रहते हैं और क्विज वगैरह भी Telegram Channel पर मिलती है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है चैनल का, आप ज्वाइन कर लीजिए। और इसी प्रकार से Current Affairs के हर एक टॉपिक टॉपिक को यदि आप पढ़ना चाहते हैं बिल्कुल डिटेल में या फिर कम समय में, आपका एग्ज़ाम हाल फिलहाल है और आप पूरे साल के Current Affairs का रिवीजन करना चाहते हैं, आपके पास में समय कम है, तो Current Affairs की हमारी अपडेट ई बुक लॉन्च हो गई है। और इसी क्रम में हमारी Topic wise साइंस की भी ई बुक लॉन्च हो गई है। दोनों ई बुक को आप परचेस कर लीजिए, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने इतवारी स्टेशन का नाम बदलकर सुभाष चंद्र बोस के नाम पर रखने का फैसला किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराष्ट्र ने, ठीक है। और ये जो इतवारी स्टेशन है ये कहाँ पर है? महाराष्ट्र के नागपुर में है। कहाँ पर? महाराष्ट्र के नागपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के हैरिस पार्क का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया? तो हैरिस पार्क ये कहाँ का है? ऑस्ट्रेलिया का। और इसका नाम जो है लिटिल इंडिया रखा गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अरब देश ने अपने एक शहर का नाम बदलकर हिंद सिटी कर दिया है?
तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई और यूएई के अंदर एक ज़िला है मिनहाद ज़िला, ठीक है। तो मिनहाद का नाम बदलकर क्या कर दिया है? हिंद सिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने अहमदनगर का नया नया नाम क्या रखने का ऐलान किया है? तो अहमदनगर का नया नाम अब क्या हो जाएगा? अहिल्या नगर हो जाएगा। वी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने Nehru memorial museum and library society जो कि दिल्ली में है, इसका नाम बदलकर क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option C, PM memorial museum and library society. Next question है, मुंबई के बांद्रा वर्सोवा समुद्री मार्ग का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, स्वतंत्र वीर सावरकर बांद्रा वर्सोवा सागरी मार्ग, ठीक है, स्वतंत्र वीर सावरकर शब्द जोड़ा गया है आगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, दुनिया के तीसरे और भारत के दूसरे सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम का नाम किस उद्योगपति के नाम पर रखा जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों उद्योगपति अनिल अग्रवाल के नाम पर। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए सारे इंपॉर्टेंट फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। तो वेदांता रिसोर्सेज लिमिटेड के फाउंडर और चेयरमैन हैं अनिल अग्रवाल, और इन्हीं के नाम पर जयपुर में बनने वाले क्रिकेट स्टेडियम का नाम Anil Agarwal international cricket stadium रखा जाएगा। मैं आपको बता दूं कि दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट स्टेडियम में सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है नरेंद्र मोदी स्टेडियम, ये गुजरात के अहमदाबाद में है। और दूसरे नंबर पर कौन सा है? मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम, ये कहाँ पर है? ऑस्ट्रेलिया में। और जो तीसरा स्टेडियम है क्रिकेट का सबसे बड़ा, अनिल अग्रवाल क्रिकेट स्टेडियम, ठीक है, ये कहाँ पर बन रहा है? ये राजस्थान के जयपुर में बन रहा है और इसी का नाम अनिल अग्रवाल के नाम पर रखा जाएगा। दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा होगा, लेकिन भारत के क्रम में ये दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव ने राज्य के नए सचिवालय भवन का उद्घाटन किया, तो नए सचिवालय भवन का नाम किसके नाम पर रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, V R Ambedkar के नाम पर। तो तेलंगाना के सीएम के चंद्रशेखर राव ने अप्रैल 2023 में तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद में नए सचिवालय भवन का उद्घाटन किया है और इसका नाम क्या रखा गया है? Doctor V R Ambedkar Telangana राज्य सचिवालय। और ये जो सचिवालय बनाया गया है इसके निर्माण में कितना खर्चा आया है? तो 600 करोड़ रुपए का खर्चा आया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हॉकी खिलाड़ी रानी रामपाल के नाम पर किस स्टेडियम का नामकरण किया गया? तो दोस्तों रायबरेली क्रिकेट स्टेडियम जो है इसका नामकरण रानी रामपाल के नाम पर किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी, विशाखापत्तनम।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंडीगढ़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Shaheed Bhagat Singh international airport. Next question है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किन पुरस्कार विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के 21 सबसे बड़े द्वीपों का नाम रखा है? तो देखिए दोस्तों, जो परमवीर चक्र विजेता हैं, ठीक है, तो परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर अंडमान और निकोबार निकोबार द्वीप समूह के 21 बड़े द्वीपों का नाम रखा जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मध्यस्थता केंद्र जो कि नई दिल्ली में है, इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option C, India International Arbitration Centre. Next question, Madhya Pradesh की सरकार ने भोपाल के इस्लाम नगर गांव का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों इस्लाम नगर गांव का नाम जगदीशपुर कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने राजपथ और सेंट्रल विस्टा लोन जो कि दिल्ली में है का नाम बदलकर नया नाम क्या रखने की घोषणा करी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option C, Kartavya Path. Next question है, इंडोनेशिया की नई राजधानी के रूप में किसे चुना गया है? तो इंडोनेशिया की नई राजधानी नुसंतारा को बनाया गया है। और यदि हम बात करें कि पुरानी राजधानी क्या थी इंडोनेशिया की, जकार्ता थी। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन है, किस देश ने अपनी राजधानी का नाम बदलकर फिर से अस्ताना कर दिया है? तो मैं आपको बता दूं कि कजाकिस्तान देश जो है, ठीक है, इसने अपनी राजधानी का नाम बदलकर फिर से अस्ताना कर दिया है। और डिटेल से समझें तो कजाकिस्तान की राजधानी 2019 से पहले अस्ताना ही थी, लेकिन जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे नूर सुल्तान नज़रबायेव, इनको सम्मान देने के लिए 2019 में कजाकिस्तान की राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान कर दिया जाता है। और अब फिर से कजाकिस्तानी का कजाकिस्तान की राजधानी क्या कर दी जाती है? अस्ताना कर दी जाती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में महाराष्ट्र के औरंगाबाद और उस्मानाबाद शहर का नाम बदलकर क्रमशः क्या रखा गया है? तो औरंगाबाद का नाम क्या रखा गया है? संभाजीनगर। ओके, और उस्मानाबाद का नाम बदलकर धाराशिव रखा गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मोटे अनाज का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा श्री अन्न। मोटे अनाज का नाम हो गया है श्री अन्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेटर झूलन गोस्वामी के नाम पर किस स्टेडियम के एक स्टैंड का नाम रखने का ऐलान हुआ है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम है, ये ईडन गार्डन क्रिकेट स्टेडियम कोलकाता में है, ठीक है, और इसी स्टेडियम के अंदर एक स्टैंड है, इस स्टैंड का नाम झूलन गोस्वामी के नाम पर रखने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवी मुंबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों DB Patil international airport.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार मखाना का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों बिहार मखाना का नाम मिथिला मखाना कर दिया है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड के लीसेस्टर क्रिकेट ग्राउंड का नाम बदलकर हाल ही में किस महान भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया? तो याद रखना दोस्तों बहुत ही बड़ी उपलब्धि है, इंग्लैंड का लीसेस्टर ग्राउंड है और इस ग्राउंड का नाम भारतीय खिलाड़ी के नाम पर रखा गया। उन भारतीय खिलाड़ी का नाम क्या है? सुनील गावस्कर। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने बैंक बोर्ड ब्यूरो यानी कि ट्रिपल बी का नाम बदलकर नया नाम क्या रखा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option C F S I B. हम डिटेल की बात करें तो हाल ही में केंद्र सरकार ने ट्रिपल बी यानी कि बैंक बोर्ड ब्यूरो का नाम बदल दिया है और एफ एस आई बी इसका नाम कर दिया है, यानी कि फाइनेंशियल सर्विसेज इंस्टीट्यूशन ब्यूरो इसका नया नाम कर दिया है। इसका गठन 2016 में किया गया था और इसका मुख्य काम क्या है? तो सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों और वित्तीय संस्थानों के निदेशकों और चेयरमैन की नियुक्ति करना इसका प्रमुख काम है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी पेज में प्रिंट हो गया है, तुर्की देश का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो तुर्की देश का नाम बदला, ऑप्शन मिलेंगे सेकंड पेज में, और तुर्की देश का नया नाम तुर्की कर दिया गया है। ठीक है, यदि हम तुर्की की बात करें तो इसकी राजधानी क्या है? अंकारा है। और करेंसी की यदि हम बात करें कि करेंसी क्या है तो टर्किश लीरा। क्या है? टर्किश लीरा तुर्की की करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश राज्य की सरकार ने मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम किसके नाम पर रखा है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। तो मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया। और याद रखना ये स्कूल कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का स्कूल है। ओके, और दोस्तों सीडीएस जनरल बिपिन रावत की यदि हम बात करें तो बिपिन रावत और इनकी पत्नी मधुलिका रावत का दिसंबर 2021 को तमिलनाडु के कन्नूर में हेलीकॉप्टर क्रैश दुर्घटना में निधन हो गया था। ठीक है, हमारे देश के पहले सीडीएस थे। और किस राज्य से ये बिलोंग करते थे? तो ये उत्तराखंड राज्य से बिलोंग करते थे। और मैनपुरी सैनिक स्कूल का नाम बदला गया है जो कि उत्तर प्रदेश में है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। ओके, और इसी क्रम में एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि अभी हाल ही में किस राज्य में स्थित किबुथू मिलिट्री कैंप का नाम बदलकर देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत के नाम पर रखा गया? तो किबुथू मिलिट्री कैंप ये कहाँ का कैंप है? अरुणाचल प्रदेश का है। ठीक है, दोनों क्वेश्चन को बहुत ही अच्छे से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के पाताल पानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B Tantia Bhil railway station. इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option C Rani Kamlapati railway station. Next question है, केंद्र सरकार ने प्रवासी भारतीय केंद्र का नाम बदलकर क्या कर दिया है?
करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, सुषमा स्वराज भवन। ठीक है, और ये कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विदेश सेवा संस्थान का नाम बदलकर क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका नाम भी सुषमा स्वराज विदेश सेवा संस्थान कर दिया है और ये भी कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल संसाधन नदी विकास और गंगा संरक्षण विभाग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option A, ministry of Jal Shakti. Next question है, केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों शिक्षा मंत्रालय। और प्रेजेंट टाइम पे हमारे एजुकेशन मिनिस्टर कौन है? धर्मेंद्र प्रधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहाजरानी मंत्रालय का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, बंदरगाह जहाजरानी एवं जल मार्ग मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भारी उद्योग मंत्रालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर क्या हो गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। इसके बारे में हम फैक्टों को डिस्कस कर लेते हैं। 6 अगस्त 2021 को मोदी जी ने देश के सर्वोच्च खेल सम्मान राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया और बदले गए नाम के साथ में इस पुरस्कार के साथ 25 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया जाएगा। और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ बानवे में। और पहली बार यह पुरस्कार दिया गया था विश्वनाथ आनंद को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेनिस के फेड कप का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा Billie Jean King Cup. Detail की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय टेनिस महासंघ ने टेनिस में दिए जाने वाले फेड कप का नाम बिली जीन किंग कप कर दिया है, ठीक है। और इस कप का नाम अमेरिका की महान महिला टेनिस खिलाड़ी बिली जीन को सम्मान देने के लिए किया गया। याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि फेड कप का संबंध किससे है, तो आप कहेंगे टेनिस से। अब पूछा जाएगा Billie Jean King Cup, King Cup का संबंध किससे है, आप कहेंगे टेनिस से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंजाब के मोहाली अंतर्राष्ट्रीय हॉकी स्टेडियम का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, बलबीर सिंह सीनियर के नाम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदलकर क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Arun Jaitley stadium, B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोटेरा स्टेडियम जिसे सामान्यतः सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम कहा जाता था, का नाम बदलकर क्या हो गया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी स्टेडियम। और नरेंद्र मोदी स्टेडियम कहाँ पर स्थित है? गुजरात के अहमदाबाद में, ठीक है। और याद रखना दोस्तों, क्रिकेट का सबसे बड़ा स्टेडियम पूरे संसार में कौन सा है? नरेंद्र मोदी स्टेडियम है और ये गुजरात के अहमदाबाद में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेसबुक का नया नाम क्या हो गया है? तो फेसबुक कंपनी का भी नाम बदला और इसका नाम हो गया है मेटा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेसबुक की एक क्रिप्टो क्रिप्टो करेंसी है लिब्रा, तो फेसबुक ने अपनी क्रिप्टो करेंसी का भी नाम बदल दिया है और लिब्रा का नया नाम क्या रख दिया है फेसबुक ने? डाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली सरकार के द्वारा हरिजन शब्द पर पाबंदी लगाकर कौन सा शब्द इस्तेमाल करने की घोषणा करी गई है? तो हरिजन शब्द की जगह पर दिल्ली सरकार ने कहा है कि डॉक्टर अंबेडकर शब्द का इस्तेमाल किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अपने राष्ट्रगान में बदलाव किया है? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया देश ने अपने देश के राष्ट्रगान में बदलाव किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयरलाइन कंपनी गो एयर का नाम बदलकर क्या हो गया है? तो गो एयर का नाम बदलकर गो फर्स्ट कर दिया गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अफगानिस्तान देश का नया नाम क्या हो गया है? तो अफगानिस्तान देश का नया नाम जो है इस्लामिक एमिरेट ऑफ अफगानिस्तान, यानी कि आई ए ई इसको शॉर्ट में कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, ठीक है। और ये जो टनल या फिर सुरंग है कहाँ पर स्थित है? जम्मू कश्मीर में। और यदि हम बात करें इसकी लेंथ की, कितनी लंबाई है, तो 9.2 किलोमीटर इसकी लंबाई है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्मार्ट ग्राम योजना का नाम आर एस पाटिल के ना, नाम पर रखने की घोषणा करी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराष्ट्र की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मिलाकर किस नाम से एक नया टीवी चैनल लॉन्च किया है? तो मोदी जी ने लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी को मर्ज कर दिया है और संसद टीवी नाम से एक नया चैनल लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असम कैबिनेट ने राजीव गांधी नेशनल पार्क का नाम बदलकर क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों औरंग नेशनल पार्क। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा विश्वविद्यालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजा शंकर विश्वविद्यालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुजरात के केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? तो केवड़िया रेलवे स्टेशन गुजरात में है और इसका नया नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रसिद्ध पर्यटन स्थल माउंट हैरियट का नाम परिवर्तित करके माउंट मणिपुर कर दिया गया। तो ये जो माउंट हैरियट या फिर माउंट मणिपुर पर्यटन स्थल है, ये कहाँ पर स्थित है? आप लोग आंसर लगाइए सबसे पहले, कंफ्यूजन वाला क्वेश्चन है। तो दोस्तों माउंट हैरियट का नाम बदलकर माउंट मणिपुर तो कर दिया गया है, लेकिन ये जो स्थल है पर्यटन स्थल, ये मणिपुर में तो नहीं है। कहाँ पर है? अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन में सबसे पहले मणिपुर ही दिखेगा, लेकिन आपको अंडमान निकोबार और द्वीप समूह पर क्लिक करना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस शहर में एक चौराहे का नाम डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर रखा गया है?
तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पोलैंड देश में, ठीक है, एक देश है पोलैंड देश, ठीक है, और पोलैंड देश में एक शहर है ब्रोकला शहर। इस शहर में एक चौराहे का नाम डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय रेल और परिवहन संस्थान का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा गति शक्ति विश्वविद्यालय। और ये संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये संस्थान गुजरात के बड़ोदरा, बड़ोदरा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने ड्रैगन फ्रूट का नाम बदलकर कमलम फ्रूट रखने की घोषणा करी है? करेक्ट आंसर हो जाएगा गुजरात की सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने मिड डे मील योजना का नया नाम क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मिड डे मील योजना का नाम पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। इसको डिटेल से समझ लेते हैं तो कक्षा एक से कक्षा आठ तक चलाई जा रही है मिड डे मील योजना, ठीक है, और केंद्र सरकार ने इसका नाम पीएम पोषण योजना कर दिया है। इस योजना के तहत में ग्यारह दशमलव आठ शून्य करोड़ छात्रों को भोजन वितरित किया जाता है। मिड डे मील योजना की शुरुआत Static GK में पूछी जाती है, उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी और इसका लक्ष्य क्या है? प्राथमिक स्कूल के छात्रों को कम से कम एक बार पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना। याद रखना, इस योजना का लक्ष्य भोजन उपलब्ध कराना नहीं, पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा स्काई का नया नाम क्या हो गया है? दोस्तों टाटा स्काई का नया नाम टाटा प्ले हो गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के मियाँवाड़ा रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों Mahesh Nagar halt. C option is the correct answer. Next question है, सिक्किम के जवाहरलाल नेहरू रोड का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी नरेंद्र मोदी मार्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेना खेल संस्थान जो कि पुणे में है का नया नाम किसके नाम पर रखा गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों जेवलिन थ्रोअर नीरज चोपड़ा के नाम पर। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हिसार हवाई अड्डा जो कि हरियाणा में है का नया नाम क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी महाराजा अग्रसेन हवाई अड्डा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने काकोरी कांड का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो काकोरी कांड का नाम जो है काकोरी ट्रेन एक्शन कर, कर दिया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वच्छ भारत अभियान का नाम बदलकर क्या रखा गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वच्छ भारत अभियान का नाम सुंदर भारत अभियान रखा गया, ठीक है। और इस अभियान की शुरुआत कब की गई थी? 2 अक्टूबर 2014 को की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option A Ramganga national park. यदि हम डिटेल की बात करें तो जो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है उत्तराखंड में है और इसकी स्थापना की गई थी 1936 में, और जब इसकी स्थापना की गई थी उस समय इसका नाम हेली नेशनल पार्क था। फिर क्या हुआ, उन्नीस सौ सत्तावन में इसका नाम बदला गया और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क रखा गया और अभी इसका नाम बदल के फिर से रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के होशंगाबाद का नाम बदलकर क्या हो गया है? होशंगाबाद ज़िले का नाम बदलकर नर्मदापुरम हो गया है। अभी दोस्तों हाल ही में मध्य प्रदेश के कुछ एक स्थानों का नाम बदला है, जैसे होशंगाबाद ज़िले का नाम बदला है, नर्मदापुरम किया गया। होशंगाबाद ज़िले की एक बाबई नगर पंचायत है, इसका नाम माखनपुर किया गया, ठीक है। और बाबई में कवि माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म हुआ था, ठीक है, इसलिए बाबई का नाम माखनपुर कवि माखनलाल के नाम पर इसका नाम किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली के पर्यावरण भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों option B, Pandit Deendayal Antyodaya Bhavan. Next question है, विदेश संचार निगम लिमिटेड का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B, Tata communication limited, यानी कि वीएसएनएल का अब नाम क्या हो गया है? टीसीएल हो गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, रुचि सोया इंडस्ट्री का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option B B Patanjali foods limited. Next question है, हाल ही में केंद्र सरकार ने रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर क्या कर दिया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा रोहतांग सुरंग का नाम बदलकर अटल सुरंग नाम कर दिया है। और ये जो सुरंग है ये मनाली को लेह से जोड़ने वाली सुरंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर इसका नया नाम क्या कर दिया है? तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का नाम बदलकर इसका नया नाम बदलाव रखा गया। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी, ठीक है। और ये जो अभियान है ये कब शुरू किया गया था? जनवरी 2015 में, और मोदी जी के द्वारा ये अभियान शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के देवरिया ज़िले के तेलिया अफगान गांव का नाम बदलकर क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों तेलिया अफगान गांव का नाम बदलकर तेलिया शुक्ल इसका नाम रखा गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम योजना का नाम बदलकर क्या रखा आ, क्या किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन योजना, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरखपुर की नगर पालिका परिषद मुंडेरा बाजार का नया नाम क्या हो गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा चोरी चोरा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो मंकी पॉक्स वायरस, ठीक है, जानवरों से इंसानों में फैलता है, ठीक है, और मंकी पॉक्स के कारण महामारी भी घोषित की गई थी। तो डब्ल्यू एच ओ ने इसका नाम बदला है, मंकी पॉक्स से क्या कर दिया है? M pox, A option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, किस राज्य ने चिपी ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर रखने का फैसला किया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों महाराष्ट्र ने, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, तेलंगाना के मुख्यमंत्री ने अपनी पार्टी तेलंगाना राष्ट्र समिति यानी कि टीआरएस का नाम बदलकर क्या रखा है? तो दोस्तों तेलंगाना राष्ट्र समिति का नाम बदला गया है और इसका नाम भारत राष्ट्र समिति किया गया, ठीक है, यानी कि अब टीआरएस को शॉर्ट में क्या कहा जाएगा? वीआरएस कहा जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत गार्डन कर दिया है, तो आपको बताना है ये गार्डन कहाँ पर स्थित है। ये गार्डन नई दिल्ली में और राष्ट्रपति भवन परिसर में ही स्थित है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड ने अपना नाम बदलकर क्या रखा है? तो अदानी ट्रांसमिशन लिमिटेड इसका नाम बदला गया और इसका नाम जो है अदानी एनर्जी सॉल्यूशन लिमिटेड रखा गया। ठीक है, यदि हम बात करें कि इसकी स्थापना कब करी गई थी, 2013 में करी गई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पर स्थित है? तो अहमदाबाद में इसका हेडक्वार्टर स्थित है। और यदि हम सीईओ, सीईओ की बात करें, वर्तमान में कौन है? बिमल दयाल हैं। ठीक है, बिमल दयाल सीईओ हैं और अध्यक्ष कौन है? खुद गौतम अदानी इसके अध्यक्ष हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने बदले गए प्रसिद्ध 84 नामों को डिस्कस किया। यदि आप इसी प्रकार से Current Affairs के सारे ट्रेंडिंग टॉपिक को पढ़ना चाहते हैं जहां से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा, जाते हैं, तो topic wise current affairs की ई बुक को जरूर परचेस कर लीजिए, साथ में साइंस की ई बुक को भी परचेस कर लीजिए। दोनों ई बुक की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और अभी 70% का डिस्काउंट भी चल रहा है। ठीक है, वरना बहुत ही जल्दी इसकी कीमतों को बढ़ा दिया जाएगा। तो फटाफट से ई बुक को आप परचेस कर लीजिए। अंतिम क्वेश्चन का आंसर बताइए, ये चैलेंजिंग क्वेश्चन है। अभी मैंने प्रीवियस वीडियो में ये पढ़ाया था जब मैंने लास्ट 12 मंथ का Current Affairs डिस्कस किया। तो वर्ल्ड यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 में भारतीय खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते हैं, फटाफट से आंसर बताइए। और यदि आप चाहें तो इस प्रतियोगिता के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं कि इसका आयोजन कहाँ पर किया गया। ठीक है, कौन सी टीम पदक तालिका में, कौन से देश की टीम पदक तालिका में पहले स्थान पर रही है, आयोजन कहाँ पर किया गया और संस्करण। तीन चार बातें आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहनों के साथ में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। जो न्यू स्टूडेंट हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन मिल सके आपको सबसे पहले और आप हमारा वीडियो भी सबसे पहले देख सकें। Topic wise current affairs को देखने के लिए आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर विजिट करें और स्टैटिक मैराथन की वीडियो भी अब अपलोड होना शुरू हो चुकी हैं। Static GK के लगभग 10 वीडियो डल चुके हैं मैराथन, ठीक है, जिसमें 500 से ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कस किए गए हैं। तो Static GK की महा-मैराथन की हमने एक प्लेलिस्ट बना दी है, प्लेलिस्ट को देखें या फिर अभी आपको स्क्रीन पर 3 वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को देख लें। थैंक यू दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।